Welcome friends, आपके अपने चैनल the pragmatic classes में आपका स्वागत है। बिहार STET 2019 के अभ्यर्थी आज की बड़ी खबर, पुनर्परीक्षा की तिथि जल्द जारी होगी और शारीरिक शिक्षकों के लिए ज़रूरी न्यूज़। इसके अलावे बहुत सारी बड़ी खबरें हैं, तो आप वीडियो को अंत तक देखें, समझें कि क्या खबर है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 रद्द करने के संबंध में आवश्यक सूचना। एतत् द्वारा माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 में सम्मिलित होने वाले सभी अभ्यर्थी और अभिभावक, सभी जिला पदाधिकारी, सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं अन्य संबंधित को सूचित किया जाता है कि दिनांक 28 जनवरी 2020 को दोनों पालियों में आयोजित माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 के पेपर एक और दो की परीक्षा अपरिहार्य कारणवश रद्द की गई है। परीक्षा की अगली तिथि निर्धारित होने के बाद सूचित किया जाएगा और पुनर्परीक्षा हेतु परीक्षार्थियों से कोई परीक्षा शुल्क नहीं लिया जाएगा तथा इसके लिए अलग से आवेदन करने की भी आवश्यकता नहीं होगी। परीक्षा नियंत्रक बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, आप देख सकते हैं सोलह पाँच दो हज़ार बीस को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया और विस्तार से देखिए आज की न्यूज़पेपर की खबरें भी। STET की पुनर्परीक्षा में नहीं लगेगा शुल्क। जी हाँ, बिहार बोर्ड द्वारा आयोजित STET 2019 के पुनर्परीक्षा में अभ्यर्थियों से किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। इसकी जानकारी बोर्ड ने रविवार को प्रेस विज्ञप्ति जारी करके दी और बोर्ड की माने तो STET 2019 में शामिल होने के लिए परीक्षा फॉर्म भरे हुए अभ्यर्थियों को अलग से कोई आवेदन करने की आवश्यकता नहीं होगी। बोर्ड ने कहा कि पुनर्परीक्षा की तिथि निर्धारित होते ही अभ्यर्थियों को इसकी जानकारी दी जाएगी। बोर्ड पुनः परीक्षा कराने के लिए शिक्षा विभाग को अनुशंसा भेजेगा और STET पेपर वन परीक्षा के लिए एक लाख इक्यासी हज़ार सात सौ अड़तीस और पेपर टू के लिए पैंसठ हज़ार पाँच सौ तीन लोगों ने फॉर्म भरा था आठ साल बाद शिक्षकों की सैंतीस हज़ार चार सौ चालीस सीटों के लिए एस टी टी आयोजित हुई थी। आप प्रेस विज्ञप्ति भी देख सकते हैं। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस टी टी दो हज़ार उन्नीस रद्द करने के संबंध में आवश्यक सूचना। अब बात करते हैं शारीरिक शिक्षकों की। तो शारीरिक शिक्षक बनने को इंतज़ार करना होगा और भी। जी हाँ, सरकारी स्कूलों में शारीरिक शिक्षा अनुदेशक पद पर नियुक्ति के लिए योग्य अभ्यर्थियों को अभी और इंतज़ार करना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि फ़िलहाल शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर शिक्षा विभाग में कोई सुगबुगाहट नहीं दिख रही। अलबत्ता 5424 नए माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए हाल ही में शिक्षा विभाग ने तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह शिक्षकों के पद स्वीकृत किए हैं, पर इन पदों की स्वीकृति को लेकर निकली अधिसूचना में ही इस बात का संकेत दे दिया गया है कि फिलहाल शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों के पद पर विभाग नियुक्ति नहीं करने जा रहा। चौदह मई को ही जारी अधिसूचना में शिक्षा विभाग ने साफ कर दिया है कि मध्य विद्यालय में शारीरिक शिक्षक अथवा शारीरिक अनुदेशक का पद है और ये मध्य विद्यालय ही उच्च विद्यालय में उत्क्रमित हुए हैं, इसलिए तत्काल माध्यमिक प्रक्षेत्र में शारीरिक शिक्षकों के पद सृजन का प्रस्ताव नहीं है। राज्य के अट्ठाईस हज़ार छः सौ अड़तालीस मध्य विद्यालयों में सरकारी शारीरिक शिक्षकों के रिक्त पदों की जानकारी जुटाने को लेकर शिक्षा विभाग काफ़ी सक्रिय दिखा था। केंद्र द्वारा इसकी जानकारी मांगे जाने पर महज एक सप्ताह में जिलों से तत्परता से जानकारी मांगी गई थी। प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने 20 फरवरी को जिलों को पत्र भेजे और उसमें केंद्र की गाइडलाइन के आलोक में कहा था कि जहां भी 100 से अधिक बच्चे नामांकित हैं, वहां एक शारीरिक अनुदेशक की बहाली होगी। करीब पच्चीस हज़ार रिक्त पदों पर नियुक्ति की आस थी, पर तीन माह गुजर जाने के बाद भी मध्य विद्यालयों में इनकी नियुक्ति की प्रक्रिया आरंभ नहीं हुई। चार पाँच माह पूर्व ही बिहार बोर्ड द्वारा आयोजित दक्षता परीक्षा में शामिल हुए पाँच हज़ार में से करीब पैंतीस सौ को सफलता मिली थी। तब शिक्षा मंत्री ने जल्द बहाली की बात कही थी, पर अब तक कोई तैयारी नहीं दिखी रही। माना जा रहा है कि विषय शिक्षकों का नियोजन होने के बाद ही विभाग इस पर निर्णय लेगा, यानी कि एस टी ई टी के अभ्यर्थियों का जब तक 2019 का परीक्षा लेकर पुनः उन लोगों का ज्वाइनिंग कराकर तभी अब शारीरिक शिक्षकों को भी मौका साथ ही दिया जाएगा या उसके बाद ही दिया जाएगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और कमेंट करें अपने राय विचार। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।